हेलो बच्चों, चलिए आज बात करते हैं HEAT यानी ऊष्मा के बारे में। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि सूरज कितना गर्म है? अच्छा, क्या ये पॉसिबल है कि वही पानी एक हाथ को गर्म और एक हाथ को ठंडा लगे? चलिए जानते हैं इनके जवाब और बहुत सारी मजेदार बातें और साथ ही आपके करने के लिए हैं कुछ एक्सपेरिमेंट्स। बच्चों, हम सब चावल लगभग रोज खाते हैं, पर क्या आपको पता है कि चावल को पकाने में निश्चित समय के लिए एक निश्चित गर्मी यानी ताप की आवश्यकता होती है? जी बच्चों, जब चावल ज्यादा गर्म हो जाते हैं तो जल जाते हैं और जब कम गर्म होते हैं तो कच्चे रह जाते हैं। पर चावल ज्यादा या कम गर्म क्यों होते हैं? आइए जरा देखते हैं कि गर्मी का कारण क्या है। जी बच्चों, गर्मी का कारण है HEAT, जिसे हम ऊष्मा भी कहते हैं। जैसा आप देख सकते हैं कि आग की वजह से तवे पर सब्जियां गर्म हो रही हैं, मतलब आग से सब्जियों को HEAT मिल रही है और HEAT मिलने से सब्जियां गर्म हो रही हैं। बच्चों, जब हम किसी वस्तु को HEAT देते हैं तो वह वस्तु गर्म होने लगती है और जितनी ज्यादा HEAT देते हैं वस्तु उतनी ज्यादा गर्म हो जाती है। पर अगर हमें बताना हो कि चावल को पकाने के लिए कितना गर्म करना है तो कैसे बताएंगे? क्या हम छूकर बता सकते हैं कि कोई वस्तु कितनी गर्म है? बच्चों, एक कप में नल से पानी भर लेते हैं। अब आप छू के बता सकते हैं कि ये कितना गर्म है? ये थोड़ा मुश्किल है, पर अगर इसके बगल में एक चाय का कप रख दें तो क्या अब आप बता सकते हैं कि कौन सा ज्यादा गर्म है? जी हाँ, अब बताना आसान है। इसका मतलब हम छूकर ये नहीं बता सकते कि कोई वस्तु कितनी गर्म है, पर हम छूकर दो वस्तुओं में से कौन सी ज्यादा गर्म या ठंडी है ये बता सकते हैं। चलिए एक मजेदार एक्सपेरिमेंट करते हैं, इसे आप अपने घर में भी कर सकते हैं। चलिए तीन ऐसे बर्तन ले लेते हैं जिसमें हमारा हाथ आराम से अंदर जा सके। अब अपने लेफ्ट साइड के बर्तन में फ्रिज का ठंडा पानी भर लेते हैं और राइट साइड के बर्तन में हल्का गर्म पानी भर लेते हैं और बीच वाले बर्तन में आधा फ्रिज वाला पानी और आधा गर्म पानी भर लेते हैं। अब अपना राइट हैंड अपने राइट साइड वाले बर्तन में डालते हैं और अपना लेफ्ट हैंड लेफ्ट साइड के बर्तन में डालते हैं। अब चार सेकंड के बाद अपना लेफ्ट हैंड निकालकर बीच वाले बर्तन में डाल लेते हैं। अब हम क्या महसूस करते हैं कि बीच वाले बर्तन का पानी गर्म है। अब अपना लेफ्ट हैंड निकालकर उसी बर्तन में राइट हैंड को डालते हैं। अब हम क्या महसूस करते हैं कि बीच वाले बर्तन का पानी तो ठंडा है। तो बच्चों, है ना आश्चर्य की बात, एक हाथ को वही पानी गर्म लगता है और दूसरे हाथ को ठंडा।
इसका मतलब छू कर हम नहीं बता सकते कि कोई ऑब्जेक्ट यानी वस्तु गर्म है या ठंडी। We can only tell if an object is cold और hot with respect to the other object. यानी हम किसी दूसरी वस्तु की तुलना में एक वस्तु को गर्म या ठंडा बता सकते हैं। बच्चों, जिस तरह कोई चीज कितनी भारी है वो उसके भार यानी वेट से बताते हैं, ठीक उसी प्रकार कोई चीज कितनी गर्म है ये हम उस वस्तु के तापमान यानी TEMPERATURE से बताते हैं। किसी भी वस्तु के ताप का मान तापमान कहलाता है। बच्चों, अगर हमें पूछना हो कि कोई वस्तु कितनी गर्म है तो हम पूछेंगे कि इस वस्तु का TEMPERATURE कितना है या इस वस्तु का तापमान कितना है। जैसे आपने सुना भी होगा ना, जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो हम बोलते हैं आज तापमान बहुत ज्यादा है। अब ये तो हमने देख लिया कि किसी वस्तु का तापमान छूकर नहीं बताया जा सकता। जैसे किसी वस्तु को उठाकर उसका भार बता पाना मुश्किल है, इसीलिए भार को नापने के लिए तराजू यानी वेइंग मशीन का इस्तेमाल करते हैं। ठीक उसी प्रकार TEMPERATURE को मापने के लिए जिस मशीन का इस्तेमाल करते हैं उसे बोलते हैं thermometer. जी बच्चों, thermometer से हम किसी भी वस्तु का तापमान जान सकते हैं। और जिस प्रकार वेट को नापने की यूनिट है किलोग्राम, उसी प्रकार TEMPERATURE को नापने की यूनिट है सेल्सियस। सेल्सियस को सेंटीग्रेड भी बोलते हैं। बच्चों, क्या कोई जानता है कि ये क्या है? क्या आप जानते हैं कि कोई धातु सामान्य TEMPERATURE मींस रूम TEMPERATURE पर लिक्विड यानी तरल हो सकती है? जी हाँ, एक धातु है जिसे हम मरकरी यानी पारा कहते हैं। शायद ये आपने सुना होगा, पारा वह धातु है और माइनस थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस के ऊपर लिक्विड रूप में रहता है। और दूसरी हैरानी की बात यह है कि थोड़े से ताप से इसमें फैलाव आ जाता है। एक डिग्री के दसवें भाग की गर्मी से भी ये धातु फैल जाती है। पारे की इसी खूबी के कारण इसको thermometer में इस्तेमाल किया जाता है। thermometer के निचले भाग में पारा भर देते हैं और जैसे ही हम उस हिस्से को किसी सतह पर छुआते हैं तो सतह की गर्मी या ठंडक के कारण पारा फैलने या सिकुड़ने लगता है और इसी को हम thermometer के स्केल पर पढ़ लेते हैं। चलिए अब ये जानते हैं कि सेल्सियस या सेंटीग्रेड यूनिट कैसे बनी। ये बड़ा सरल तरीका है। सेल्सियस स्केल को एंड्रस सेल्सियस ने बनाया। जिस TEMPERATURE पर पानी उबलता है उसे 100 डिग्री सेल्सियस और जिस TEMPERATURE पर पानी बर्फ बनता है उसे 0 डिग्री सेल्सियस मान लिया और इन दोनों पॉइंट के बीच 100 हिस्से कर दिए और एक हिस्से को 1 डिग्री सेल्सियस कहने लगे।
आइए बच्चों, अपने आसपास की चीजों का TEMPERATURE जानते हैं। उत्तर भारत यानी नॉर्थ इंडिया। नॉर्थ इंडिया में गर्मियों में TEMPERATURE 38 से 45 डिग्री सेल्सियस तक रहता है और सर्दियों में 5 से 10 डिग्री सेल्सियस तक। चाय या कॉफी का TEMPERATURE 80 से 90 डिग्री सेल्सियस तक होता है। बर्फीली जगहों पर TEMPERATURE 0 डिग्री से कम रहता है। कोल्ड ड्रिंक्स जो हम गर्मियों में पीते हैं वो लगभग 10 से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच रहती है। और बॉइलिंग वाटर यानी पानी के उबलने का TEMPERATURE तो आपको पता ही है, जी हाँ, 100 डिग्री सेल्सियस। और वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट यानी पानी के जमने का 0 डिग्री सेल्सियस। जो खाना हम खाते हैं वो लगभग 55 से 65 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। और ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल TEMPERATURE तो आप सबको पता ही है, 37 डिग्री सेल्सियस या 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। ओके बच्चों, अभी तक हमने जाना TEMPERATURE के बारे में। Degree of hotness of an object is represented by its temperature. कोई वस्तु कितनी गर्म है यह हम उसके तापमान से बताते हैं और TEMPERATURE को नापने की डिवाइस है thermometer. अब नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ थर्मामीटर्स और वो कैसे काम करते हैं। ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.